Hello everyone, welcome to all of you. स्वागत करती हूँ आप सबका आपकी अपनी क्लास में। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में आप icecream sticks के द्वारा बहुत ही रुचिपूर्ण तरीके से एक से बीस तक गिनती बोलना और दस से बीस तक गिनती लिखना सीखेंगे, क्योंकि इससे पहले वाली वीडियो में एक से नौ तक गिनती हम सीख चुके हैं। आइए बच्चों, आगे की गिनती सीखते हैं। ये कितनी स्टिक है बच्चों? यस, एक। तो हमने यहाँ पर राइट किया एक, और जब एक स्टिक में एक और जोड़ देते हैं तो ये कितनी हो गई? दो। वेरी गुड। तो हमने यहाँ पे राइट किया दो। दो स्टिक में जब एक और मिला दी तो कितनी हुई अब? यस, तीन। तीन को हमने यहाँ लिखा। तीन में जब एक स्टिक और मिला दी तो कितनी हो गई? यस, चार। चार को हमने यहाँ लिखा। चार में जब एक स्टिक और मिला दी तो कितनी हो गई? यस, पाँच। पाँच को हमने यहाँ लिखा। पांच स्टिक में जब एक और मिला दी तो कितनी हो गई? यस, छः। छः हमने यहाँ पर लिखा। छः में जब एक स्टिक और जोड़ दी तो कितनी हो गई? यस, सात। तो हमने यहाँ राइट किया सात। सात स्टिक में जब एक स्टिक और जोड़ दी तो कितनी हो गई बच्चों? यस, आठ। हमने यहाँ राइट किया आठ। जब इन आठ स्टिक में एक और जोड़ देंगे तब कितनी हो जाएंगी? यस, नौ। तो हमने यहाँ राइट किया था नौ। बच्चों, अगर इन नौ में भी एक स्टिक और ऐड कर दें तो ये कितनी हो जाएगी? यस, दस। ये कितनी स्टिक हो जाएंगी? दस। ये हमारी दस स्टिक हो गई। तो दस स्टिक होते ही आपको एक बात का ध्यान रखना है, दस स्टिक जैसे ही हमारे पास हो जाती है इनका एक बंडल बना देंगे। ये बन गया हमारा एक बंडल। कितनी स्टिक हो गई है इसमें? यस, दस। Very good. अब इस दस को आप लिखेंगे कैसे? हमारे पास यहाँ ऊपर क्या है? हमारे पास यहाँ दो घर हैं, एक ये और एक ये। तो जब तक तिलियां हमारे पास नौ थी तब तक तो इस घर में रहती हैं, लेकिन जैसे ही ये दस का बंडल बन जाती है ना तो इनका घर चेंज हो जाता है। तो बच्चों, ये घर तो हो गया खुली स्टिक्स का। जैसे एक से नौ तक खुली हमारे पास स्टिक थी तो हम यहाँ राइट कर देंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। अब यहाँ तक एक से नौ तक अगर हमारे पास स्टिक है तो हम इस कॉलम में उनको लिखेंगे।
ये जो घर होगा वो खुली स्टिक्स का होगा। लेकिन जैसे ही ये दस तिलियां हो जाती हैं तो ये एक बंडल बन जाता है जिसको हम बांध देते हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो इस बंडल का घर ये होता है दूसरे वाला। अगर खुली स्टिक्स हैं एक से नौ तक तो ये वाला घर उनका होता है, और जैसे ही ये दस बन जाएंगी, एक बंडल बना देंगे हम दस का, तो इसके बाद इसका घर जो है वो दूसरा हो जाता है। तो बंडल फिर हम इस बंडल वाले घर में ही लिखेंगे। तो क्योंकि ये जो दस था ना वो हमारा नौ के बाद बना था, तो नौ के बाद वाले घर में लिखेंगे हम इस बंडल को। ये बंडल कितना है हमारे पास? एक, तो हम यह लिखेंगे एक। लेकिन क्या आपको कोई खुली स्टिक्स यहाँ दिखाई दे रही है? नहीं। तो यहाँ खुली स्टिक्स क्या है? जीरो। तो हम खुली स्टिक्स वाला जो घर है इसके अंदर लिख देंगे कि हमारे पास खुली स्टिक्स एक भी नहीं है, तो यहाँ हम राइट कर देंगे जीरो। और इसको कैसे पढ़ेंगे हम? एक जीरो दस। आगे बंडल और पीछे स्टिक्स, आगे bandal pichhe Sticks. तो बच्चों अब आपको एक से दस तक गिनती अच्छे से समझ आई होगी। अब हम दस से आगे की गिनती देखेंगे। अगर एक बंडल के साथ एक स्टिक और रख देंगे फिर कैसे लिखेंगे? एक बंडल एक स्टिक। इसको कैसे लिखेंगे? आगे bandal pichhe Sticks. उसके लिए हम बंडल का जो घर है उसमें बंडल लिखेंगे। खुली स्टिक्स जो एक से नौ तक हैं उनको हम इधर लिखते जाएंगे। आइए करके देखते हैं। आगे bandal pichhe Sticks. आगे बंडल कितना है? एक। वेरी गुड। तो हम यहाँ राइट कर देंगे बंडल वाले घर में एक, और पीछे स्टिक कितनी? एक। तो हम स्टिक वाले घर में भी राइट कर देंगे एक। ठीक है। अब इस एक स्टिक में एक और मिला दी, तो अब कितने बंडल कितनी स्टिक्स? एक बंडल दो स्टिक्स। बंडल कितना है? एक, और स्टिक्स कितनी है? यस, दो। तो पीछे स्टिक्स कितनी? दो। आगे bandal pichhe Sticks. बंडल आगे लिख दिया एक और पीछे स्टिक्स लिख दी दो। अब इन दो में एक स्टिक और मिला दी तो ये कितनी हो गई? यस, ये हो गई तीन। तो हम फिर से आगे लिखेंगे आगे बंडल और पीछे स्टिक्स, क्योंकि स्टिक्स हमारे पास तीन है तो हम यहाँ राइट कर देंगे तीन। उसके बाद तीन में एक स्टिक और मिला दी तो कितनी स्टिक्स हो गई?
चार। फिर से राइट करेंगे आगे, आगे बंडल पीछे स्टिक्स। बंडल है एक और स्टिक्स हो गई हमारे पास चार, तो हम यहाँ राइट कर देंगे चार। इसके बाद एक स्टिक हम इन चार में और मिला देंगे तो कितनी स्टिक हो गई? पांच। फिर आगे बंडल पीछे स्टिक्स, बंडल एक और स्टिक्स हो गई पांच, तो हम राइट कर देंगे पांच। अब पांच तिलियों में एक और मिला दी तो कितनी हो गई? छः। फिर वैसे ही लिखेंगे आगे बंडल पीछे स्टिक्स। इसके बाद में एक स्टिक हम इसमें और ऐड कर देते हैं, तो छह में एक स्टिक और जोड़ दी तो कितनी हो गई? सात। Very good. आगे बंडल एक और पीछे स्टिक्स हो गई सात। इसके बाद में एक स्टिक हमने और डाल दी इसमें, तो सात में एक स्टिक और जुड़ी तो कितना हो गया? आठ। आगे बंडल पीछे स्टिक्स, आठ राइट कर दी। एक तिल्ली आठ में और जोड़ देते हैं, कितनी स्टिक्स हो गई? यस, नौ। फिर से लिखते हैं आगे बंडल पीछे स्टिक्स। बताओ बच्चों, अब हमारे पास यहाँ कितने बंडल कितनी स्टिक्स हैं? एक बंडल और नौ स्टिक्स हैं। नौ में जब हम एक स्टिक और मिला देंगे तो ये कितनी हो गई अब? यस, दस स्टिक्स हो गई। और हमें दस स्टिक होते ही क्या करना है, मैंने आपको पहले भी बताया था, बंडल बनाना है, है ना। तो हम इनका भी एक बंडल बना देते हैं क्योंकि दस स्टिक हो गई। अब देखो बंडल कितने हो गए हमारे पास? यस, दो हो गए बंडल। तो इसको कैसे लिखेंगे? बंडल के घर में लिखेंगे, आगे बंडल और पीछे स्टिक्स। अब देखो पीछे स्टिक्स कितनी रह गई, है ही नहीं, एक भी नहीं है। पीछे स्टिक्स हमारे पास एक भी नहीं है, तो हम स्टिक वाला जो घर है उसमें लिख देंगे जीरो। आगे बंडल पीछे स्टिक्स, आगे बंडल है दो और पीछे स्टिक्स तो एक भी नहीं है, इसलिए राइट कर देंगे जीरो यहां पर। बच्चों अब एक बार इसको बोलना सीखते हैं कि हम इनको कैसे बोल सकते हैं। ये बंडल है हमारे पास एक, तो ये एक स्टिक ले ली हमने, तो इसको कैसे पढ़ेंगे? दस एक ग्यारह, ठीक है। फिर दस दो बारह, दस तीन तेरह, दस चार चौदह, दस पाँच पंद्रह, दस छः सोलह, दस सात सत्रह, दस आठ अठारह, दस नौ उन्नीस, दस दस बीस।
क्योंकि ये भी तो दस ही हो गई ना, तो दस और दस फिर कितने हो गए? बीस। अब इनका हमने बंडल बनाया था तो दस और दस बीस। कैसे पढ़ेंगे इसको यहाँ पर एक बार, दस एक ग्यारह, दस दो बारह, दस तीन तेरह, दस चार चौदह, दस पाँच पंद्रह, दस छः सोलह, दस सात सत्रह, दस आठ अठारह, दस नौ उन्नीस, दो जीरो बीस। हमारे पास दो बंडल हो गए, हमें पता है दो बंडल में कितनी स्टिक्स है हमारे पास, बीस, तो ये हो गया दो जीरो बीस। इसको हमने बार बार दस इसलिए पढ़ा क्योंकि हमारे एक बंडल में दस तिलियां हैं, इसलिए हम इसको दस पढ़ेंगे। बच्चों आप भी ऐसे ही इन स्टिक्स के साथ अपनी नोटबुक में ये काउंटिंग बोलने का, लिखने का अभ्यास करेंगे। Thanks for watching.